Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बनाने वाले हैं खसखस का हलवा, जो कि स्पेशली विंटर्स में खाया जाता है। तो आइए इसकी रेसिपी और इंग्रेडिएंट मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ। इसमें मैंने यहाँ पे ली है 100 ग्राम खसखस, जिसे मैंने पाँच छः घंटे से सोक किया हुआ है। 100 ग्राम शक्कर और 250 ml दूध है। तो अब इन तीनों इंग्रेडिएंट को और साथ में घी यूज़ करके हम ये हलवा बनाएंगे। सबसे पहले हम खसखस को मिक्सी में पीस कर इसका एकदम बारीक पेस्ट बना लेंगे। अब एक नॉन स्टिक पैन में कुछ 50 टू 70 ग्राम्स आप इसमें घी ऐड करें। घी के मेल्ट होने के बाद जो खसखस का पेस्ट हमने बनाया था उसे हम इसमें डालकर अब इसे कम से कम आधा घंटे तक इसे भूनना है और इसे कंटिन्यू चलाते हुए आपको इसे पकाना होगा। और कुछ ही देर में आप देखेंगे कि इसका कलर चेंज होने लगेगा और ये थोड़ा ड्राई भी हो जाएगा। तो मैंने इसे आधे घंटे तक भून लिया है और जैसा कि आप देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो गया है और ये खसखस अब ड्राई हो गया है। अब आप इसे एक प्लेट में साइड में रख दीजिए। अब सेम पैन में हम 250 ml दूध डालेंगे और 100 ग्राम्स जो शुगर हमने निकाली थी वो उसमें डालेंगे और शक्कर के पूरी तरह मेल्ट होने के बाद इसमें हम अपना खसखस का मिक्सचर ऐड करेंगे और फिर से उसे पकाएंगे। तो यहाँ पे मैंने शुगर मेल्ट करने के लिए रख दी है। इसके अच्छी तरह मेल्ट हो जाने के बाद आप इसमें खसखस डाल सकते हैं। खसखस को दूध में ऐड करने के बाद अगेन आपको इसे कुछ 10 से 12 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाना होगा, जब तक दूध पूरी तरह ड्राई नहीं हो जाता। दूध हमने इसमें 250 ml इसलिए लिया है क्योंकि ये बहुत जल्दी हलवा आपका ड्राई पड़ जाएगा अगर इसमें दूध की क्वांटिटी कम होगी। इस हलवे में दूध की क्वांटिटी हम डबल यूज़ कर रहे हैं ताकि ये ड्राई ना हो और आप इसे कम से कम 5-7 दिन तक स्टोर करके रख सकें। Now you can see कि हलवा ड्राई होना स्टार्ट हो गया है। अब हम इसे 1-2 मिनट हाई फ्लेम पर पकाएंगे और उसके बाद आप इसे सर्व कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा khas khas halwa बनके तैयार है। आप इसे अपने फेवरेट ड्राई फ्रूट्स के साथ सर्व कर सकते हैं। Thanks for watching. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।